हेलो फ्रेंड्स, khichdi यानी कि मरीजों वाला खाना, बट एक्चुअली नहीं। Khichdi you can make it very exotic. Khichdi का मतलब होता है मिक्सचर ऑफ फूड्स, वो चाहे दाल चावल का हो, चाहे दलिया दाल का हो या किसी और सीरियल और पल्सेस का हो। तो ऐसी खिचड़ी की आज हम बात करने जा रहे हैं जो कि आप अपनी सुविधा के हिसाब से, अपनी ज़रूरत के हिसाब से आप उसे कैलोरी डेंस भी बना सकते हैं और आप उसे लो कैलोरिक भी बना सकते हैं। खिचड़ी एक कंप्लीट फूड है। कैसे? छोटे बच्चों के लिए जो कि वीनिंग डाइट पर, हमारी वीनिंग डाइट स्टार्ट होती है जिन बच्चों के लिए, तो उनके लिए अगर हम खिचड़ी देते हैं तो हम 70% चावल और 30% दाल के रेशो में बनाते हैं। कोशिश करते हैं कि हम उसे धुली हुई दाल की दें। जब बच्चा टॉलरेट करने लगता, करने लगता है तो उसके बाद हम उसे छिलके वाली दाल या फिर वैरायटी ऑफ फूड के साथ भी हम उसे मिक्सचर कर सकते हैं। फिर हम बात करते हैं एडल्ट्स की, तो एडल्ट्स के लिए खिचड़ी चाहे किसी का स्टमक अपसेट हो या फिर थोड़ा सा लाइट खाने का मन हो, उस ड्यूरेशन में भी हम खिचड़ी को प्रेफर करते हैं। तो खिचड़ी को हम बहुत तरह से एग्जॉटिक और बहुत इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। अब अगर हम बात करते हैं कि बुज़ुर्ग लोग जो कि 60 प्लस जीरियाट्रिक में आते हैं, तो उनके लिए भी खिचड़ी बहुत फ़ायदेमंद है, क्योंकि ऐसी ड्यूरेशन में स्टमक का जो डाइजेशन, जो हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम होता है कंपैरेटिवली थोड़ा स्लो हो जाता है, बहुत ज़्यादा भूख नहीं रहती, बहुत ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटी नहीं रहती। तो खिचड़ी एक ऐसा कंप्लीट प्रोटीन है, ऐसा कंप्लीट फूड है जिससे आप बहुत ज़्यादा तरीके से फैंसी भी बना सकते हैं, इंटरेस्टिंग भी बना सकते हैं और एग्जॉटिक भी बना सकते हैं। अब जब हम छोटे बच्चों की बात करते हैं तो छोटे बच्चों के लिए आप धुली हुई दाल की खिचड़ी के साथ आप कुछ वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हैं ग्रेजुअली। आप बड़े लोगों के लिए, एडल्ट्स के लिए अगर खिचड़ी बना रहे हैं और स्टमक अगर आपका सपोर्ट कर रहा है तो आप छिलके वाली दाल की वैरायटी ऑफ दाल की, जैसे अरहर की दाल, मसूर की दाल, धुली उड़द की दाल या फिर छिलका उड़द की दाल या फिर मसूर की दाल, ऐसी दालों से भी आप खिचड़ी बना सकते हैं with adding lots of colourful vegetables, and the vegetables should be the seasonal one. आप उसमें पालक भी ऐड कर सकते हैं, आप गाजर, प्याज, टमाटर, आप उससे बहुत अच्छे तरह से गार्निश भी कर सकते हैं। फिर अगर हम बड़े लोगों की बात करते हैं, बुज़ुर्गों की बात, क्योंकि उन्हें जनरली कॉन्स्टिपेशन की बहुत प्रॉब्लम होती है, तो अगर आप छिलके वाली दालों की खिचड़ी उनके लिए बनाते हैं, उसमें आप चाहे पनीर ऐड कर दें, आप एग ऐड कर सकते हैं, आप सोया पाउडर ऐड कर सकते हैं, आप थोड़ा सा चना भी ऐड कर सकते हैं या चने की दाल ऐड कर सकते हैं। तो ऐसी चीज़ें जो होती हैं उनको बहुत अच्छा नरिशमेंट देती हैं। अब खिचड़ी को कॉम्प्लीमेंट करने के लिए अगर आप उसमें कर्ड का इस्तेमाल करते हैं तो again curd is very very gut friendly for everyone, for every age group. तो अगर आप वो इस्तेमाल करते हैं तो बहुत अच्छा है। और बाकी आई होप कि आज के बाद आप कभी खिचड़ी को बोरिंग फूड या बीमारों का फूड के नाम से नहीं जानेंगे। Khichdi is a complete food and it can go for any age group and everyone can enjoy at any stage of time, and you can enjoy this khichdi with lots of chutneys जो कि आपको एंटीऑक्सीडेंट्स देते हैं। जो लोग फ्लेक्स सीड्स, नट्स वगैरह नहीं खाना चाहते तो अगर आप उसमें क्रश करके डाल देते तो आपको एंटीऑक्सीडेंट भी भरपूर मात्रा में मिलते हैं। और बाकी आप उसके साथ, अ, उसमें अगर करी लीव्स का तड़का लगाते हैं, आप राई का तड़का लगाते हैं, आप सरसों का तड़का लगाते हैं, तो आप वैरायटी ऑफ खिचड़ी बनाकर इंजॉय कर सकते हैं। खिचड़ी में आप सीरियल के तौर पर ब्राउन राइस भी यूज़ कर सकते हैं, ओट्स भी कर सकते हैं, आप दलिया भी यूज़ कर सकते हैं और आप समा के चावल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से आप डिफरेंट तरह की चटनीज़ के साथ अगर आप खिचड़ी को खाते हैं तो आपको बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स भी मिलते हैं और फाइटो न्यूट्रिएंट्स भी आपकी बॉडी में जाते हैं और आपकी इम्यूनिटी कंपैरेटिवली स्ट्रांग होती है। So take the khichdi as a complete meal. So enjoy your life with variety of khichdis. Thank you.